परियोशना के लिए गुप्त नवरात्री के अश्मी को मार नर्बदा कलश यात्रा निकाली गई कारिक्रम के आयोजग चोरल ग्राम पंचयत के सरपंच एवं सिम्रोल ब्लॉक कॉंग्रेस अध्याक्ष अशोक सीन ने बताया कि पुर्वधाया का अंतर सिया दर्बार के नेतत में महीश्वर जौनापाव नर्बदा उद्गम परियोशना के लिए एवं 1350 करूर की योशना क स्विक्रत कराने वाले कौंग्रेस के पूर्वमंत्री सूरेंद्र सिहा भगेल हनी का अभिनन्धन और मा नर्बदा की कलश्यात्र का अउजण ग्राम प्चोरल में किया गया जिस में हजारों की संख्या में महिलाई एवं कौंग्रेस के कारिकरता शामिट होए कारिक्रम के मुख्य अती थी पुर्वमंत्री बाला कारिक्रम की अध्यक्षता सुरेंद्र सिह भगेल निकी और मौके पर प्रमुख रूप से अशोक सोनी म्रणाल पंत जुलापंश्यात सदस्य कनहेय लाल थाकोर रुपमणी निनामा रूमा गुरू भुरो गुरू विरें सेनी बाबुलाल सैनी प्रदीप कोशल राजु पतेल महीश निनामा इंदर सिह ठाकुर शाकिर खान आशीश वर्मा प्रविन पाटल आदीम प्रमुख रूप से उपस्तत है कारिक्रम का सुचालन पुरुविधायक अंतर सिह धरबार निकिया एवं आभार सरपंच अशोक सेनी ने माना जिसके पेश्यात मा नर्बदा का पूजन कर का लश्याक्रा निकाली गई जिसमें हजारों की संख्या में महिलाय शामिल हुई एवं मा नर्बदा के भजन का कीरतन किया किया वसमापन पर मा दुर्गाई वं मा मा नर्बदा की आरती हुई महुं से संजर वर्मकिल पोट लेकिन ऐसा नहीं करना चीए वो फर्जी बना हुई है वो कमल नाजी की जिस तरह से अभी कमल नाजी की लोग्त्रियता का ग्राफ जो बढ़ रहा है उससे भाजपा ने घबरा कर ये नकली और फर्जी इस तरह की बना रहे हो जिससे की हमारी छबी धुमिल हो जा सके लेकिन कमल नाजी को इसका कोई फरक नहीं पड़ता है कमल नाजी ओ लीडर है जो एक लोग्त्रवा छेतर से दस्वी बार नौ बार वो खुझ लोग्त्रवा का चुनों जीते हैं और दस्वी बार में उनका बेटा चुनों जितकर आए हैं तो जिस तरह से इसे पंधर मेने तक मद्द प्रदेश स्रकार मद्द प्रदेश का सित्रता ठोल hex और कमणाजी में महुविदान सभा में जो आए हैं जिसके आयुजय कंतर सिंग दरवार जी है यहांके सर्पन साफ अचोप सेनी जी ए हमारे फूर मन्तरी मंदल के मंतरी आदर्णी कमनला जी के मंतरी मंदल के मंतरी हानी बगेल जी बेठे हैं वह आप रोको कि इस बारे में डेटेल बताए भी किया है तो हमारी शुरुवात थी और उसके बाद इनको देज रफ्तार से काम करना था भी तक पानी दे देना था तो इनने पानी नी दिया और मैं आपको बसाना चाहता हूँ भी घटिया काम कर रहे हमारे यापर भी हनी बगेली और कबलनाजी ने नागलवारी उद्वन सिचाई बढ़वानी जीले में दी थी परसु जब उसका टेस्टिंग हुआ तो लगवग बावीस जगह से बस्त हो गई तो उसमें भी उन्होंने जो करप्सन किया है और यह चोरल के और महुविदान सभा की जो उद्वन सिचाई उनना हमारी कमना जी को और हनी बगेली की बी हुई है और अंतर सिंग्सींक तर्वार जी के उसमें परियास थे और यह जो परिवार के लोग बीटे इंक परिया सबकेश्ञर में जारपार्मों सलना करते हैं क्यों जाकर हुआँ है क्यों और मी चाहले है मुसे क्दों कवाह दानी पर्दकली Oh तो उनकी सब बनावटी चीजे जीत रही है जो पचास से अधिक हमारे विदायक चुनाओं जीत कर आएंगे और मैं आपको बताना चाहता हूं कि one-sided election होगा अब जिस तरह से जो body language शुरा सिंग जी की जो ए रही है बता रही है कि जो बोखलाट जीस तरह से जो होई है उससे लोगों ने मानना भी उनको मानना भी मानना भी बंद कर दिया है एक सो पचास से अधिक सीटे हम जीतेंगे और कमल नाजी के पंदरा महिने के कारकाल को मदवर्देश की जनता ने खुब याद किया और बहुत अच्छा लगावा था इसलिए जनता चाहती ही कि हम कमल नाज अर्तिक साहिता के जो गोला था ओत्व साह दो मिल गए अभी जास रिपोर्ट उजे को सरकार और रही के साथ में पार्सलिटी कर रही है का उंका साथ दे रहे है ये सरकार का काम है इसको भी हम अभी जो 10 जूलाइसी जो सक्च लगना वहार्दा रोगना है उसमें हानी आज की जो कलस्यात्रा है ये गुप्त नवरात्री हम काफी समय से पेंडिंग थी असोग सेनी जी का सबना था कि कलस्यात्रा यहां निकाली जाए तो एक तो नर्वदा जी का पानी यहां आ रहा है इसमें उनका उनके लिए हनी बगेल का स्वागत करना थी साथ में गुप्त नवरात्री थी इसलिए माता जी कि चुम्री भी निकालना थी यह दोनु काम एक साथ होने थे वह साथ में हमारे पूरे पहाड से आदिवासी भाई और बहन उत्रे हैं तो हमारे आदिवासी नेदा उनको वह सुने और उनके लिए क्या योजना सरकार लेके आई है तो सब योजनाओं का यहां पर पंद्रासु रुपे पांस रुपे सब्सक्राइब यह पूरे चोरल के अंदर वैसे तो पूरी महुतेशिल में हमने घुमाई है और चोरल में विशेश रूप से असरोक सेनी जी का सबना था उसको आज हमने मुर्थ हो एक महुमें पांद का मुमेंट भी लगाता जारी है आप पतारे देविश्टेश रूप है कि मंत्री जी का इंट्रेस्ट नहीं है बाग को फखर लें कहीं ऐसा तो नहीं है कि उनके इंदोर के जो लोग हैं उनको कहीं सिकार करना हो यो आखेट करना हो जो उनके बड़े-बड़े प्रेट करके वाध को पकड़ा जाए क्योंकि जनानी हो रही है मवेश्चों कि यहां नहीं हो रही है लोग जंग बोनी नहीं कर पा रहे हैं कितनी हर्यां मंत्री क्या कर रही है जाए उसको अगर कोई कि एक मांग रखता एक परिवार अगर मांग रखता है कि एक मन्तरी को जवाद दना चाहिए कि केभीझ कि शर्मनाक और दुखत उनका बयान था जिसकी में निंदा करता हुए